किसान साथियों, बात करते हैं लहसुन के भाव के बारे में। आज लहसुन में कितनी तेज़ी देखने को मिली है या नरमी ही नरमी देखने को मिली है? किसान साथियों, तेज़ी तो बरकरार देखने को मिली है, हम ये कह सकते हैं, क्योंकि आज हम आपको बताएंगे Kota Mandi के भाव के बारे में। किसान साथियों, आज दिनांक 28 मई 2021 को किसान साथियों जो Kota Mandi है वहां पर लहसुन का जो भाव है वो क्या देखने को मिला हुआ है। तो चलिए इस वीडियो में मैं आपको सारी सटीक जानकारी के साथ बताऊंगा Kota Mandi से फुल अपडेट क्या आज देखने को मिली है। Kota Mandi की हर एक जानकारी लहसुन को लेकर किसान साथियों आपको मैं इस वीडियो में बताऊंगा। उससे पहले अनुरोध है आपसे, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि जब भी कभी भी कोई भी वीडियो हम अपलोड करेंगे उसका नोटिफिकेशन आपके पास जरूर पहुंचेगा। तो चलिए किसान भाइयों, जान लेते हैं आज Kota Mandi के भाव के बारे में। Kota Mandi में आज क्या भाव देखने को मिला है, कितनी तेज़ी कितनी नरमी किसान भाइयों देखने को मिली हुई है। तो इस वीडियो में मैं आपको सारी सटीक जानकारी के साथ बताऊंगा Kota Mandi से फुल अपडेट के साथ। किसान साथियों, अगर नए लहसुन की बात करें किसान साथियों तो सात हज़ार रुपये से लेकर आठ हज़ार आठ हज़ार दो सौ रुपये प्रत्येक क्विंटल के हिसाब से देखने को मिला है। और फड़ी बढ़िया फूल गोला माल की अगर बात करें तो छः हज़ार रुपये से लेकर सात हज़ार दो सौ रुपये प्रत्येक क्विंटल के हिसाब से देखने को मिला हुआ है। अगर बढ़िया लड्डू माल की बात करें तो किसान साथियों अड़तालीस सौ रुपये से लेकर बासठ सौ रुपये प्रत्येक क्विंटल के हिसाब से देखने को मिला हुआ है। वहीं पर छोटे लड्डू अगर माल की बात करें तो किसान साथियों पैंतीस सौ रुपये से लेकर पैंतालीस सौ रुपये प्रत्येक क्विंटल के हिसाब से देखने को मिला हुआ है। किसान साथियों मीडियम माल की अगर बात करें तो तीन हज़ार रुपये से लेकर चार हज़ार चार हज़ार दो सौ रुपये प्रत्येक क्विंटल के हिसाब से देखने को मिला हुआ है। अगर हल्के बारीकी माल की बात करें तो पंद्रह सौ रुपये से लेकर पैंतीस सौ रुपये प्रत्येक क्विंटल के हिसाब से जो माल है आज Kota Mandi में देखने को मिला हुआ है।